हेलो दोस्तों, आप सभी को अपना चैनल सौरभ सिविल सर्विसेज में स्वागत है। आप सभी के सहयोग से इस चैनल का हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। अब बहुत ही जल्द ही आप लोग का लाइव क्लास स्टार्ट होने वाला है। आप लोग के सहयोग के लिए जो आप हमें इतना सहयोग किए, जो मेरा हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हुए, इनके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए तो इसी तरह से आप हमें सहयोग करें और हम आपके लिए तरह तरह की प्रयास करते रहेंगे और एक ऐसा प्रयास जिससे आपको फ़ायदा हो सके सभी प्रतियोगिताएं परीक्षा में। तो आज हम आप लोग के जो टॉपिक स्टार्ट करेंगे वो टॉपिक स्टार्ट करेंगे current affairs का। कौन सी टॉपिक स्टार्ट करेंगे? तो current affairs के लिए टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो आप इस चैनल के माध्यम से बने रहेंगे और जिस तरह से आप लोग जो हमें सहयोग किए हैं, यह आप लोग का यह बहुत बड़ी मेहनत जो हमें यहाँ तक लेकर आया है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए हम लोग जो आज शुरू करेंगे, यह शुरू करेंगे current affairs 6/8/2021 के लिए। यह आपके एसएससी, रेलवे, बैंकिंग और साथ ही बिहार दरोगा, बिहार पुलिस, बिहार सचिवालय एवं सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, current affairs. Current affairs आपको एक बहुत बड़ी पार्ट है जिससे आप अच्छे से अपनी रणनीति के साथ आप इसको अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, तो आप इसी तरह से इस चैनल में बने रहें और आपको अपने रिजल्ट के प्रति आप जागरूक बना के अपने जागरूक होकर आप तैयारी करें। तो चलिए हम लोग बहुत ही जल्दी लाइव क्लास भी प्रारंभ करने वाले हैं। अभी लाइव क्लास स्टार्ट होने में आपको एक दो दिन का टाइम लगेगा, वो यूट्यूब के गाइडलाइन के अनुरूप। तो हम लोग स्टार्ट लाइव क्लास भी करेंगे और अभी जो आपको जिस तरह से वीडियो अपलोड किया जा रहा है, यह वीडियो आपको कंटिन्यूटी इस तरह से अपलोड किया जाएगा ताकि आपका टॉपिक नहीं छूट पाए। तो आज जो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं वह स्टार्ट कर रहे हैं current affairs, और current affairs का वीडियो हमेशा आपको अपलोड किया जा रहा है जिसमें आपका डेट भी मेंशन होता है और क्वेश्चन की संख्या 10 होता है। अगर 10 क्वेश्चन ही आप प्रत्येक दिन अगर कंप्लीट कर रहे हैं तो यह आपके लिए बहुत बड़ी सफलता का यह बहुत बड़ी मार्गदर्शन उभरेगा, बन के उभरेगा। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन शुरू कर रहे हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन होगा उस क्वेश्चन की इधर हम लोग देखते हैं और उसको याद करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है आप उस चीज क्वेश्चन को देखिए। पहला क्वेश्चन है आपका कि सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय के तहत खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग के वी आई सी ने मरुस्थलीय क्षेत्रों में हरियाली को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया है? वह प्रोजेक्ट है आपका प्रोजेक्ट बोल्ड। क्या है प्रोजेक्ट? Project bold. तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर का यह रिजल्ट सही हुआ कि सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम उद्यम मंत्रालय के तहत खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग के वी आई सी ने मरुस्थलीय क्षेत्रों में हरियाली को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस प्रोजेक्ट पर काम किया है? तो प्रोजेक्ट है आपका प्रोजेक्ट बोल्ड। तो इस तरह से आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करें और जो अभी तक आपने हमें सहयोग किए इसी तरह आप सहयोग करते रहें और हम आप लोग के लिए नए नए वीडियो सर्च करके जो आपके प्रतियोगिता परीक्षा में सफल दिलाए वैसे क्वेश्चन आपको अपलोड किया जाएगा। यह सभी क्वेश्चन आपका संभावित क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए। क्वेश्चन नंबर दूसरा है आपका कि किस भारतीय पहलवान ने टोक्यो ओलंपिक में संतावन किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ग में रजत पदक जीत लिया है? वह है आपका रवि कुमार दहिया। रवि कुमार दहिया ने यह जीत लिया है रजत पदक। क्वेश्चन नंबर अब हम लोग देखते हैं तीसरा क्वेश्चन नंबर। यह सभी क्वेश्चन आपके सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए संभावित क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, इसलिए क्वेश्चन को याद करें और इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा एक वीडियो को दो बार चार बार दोहराएं ताकि आपको बिल्कुल याद करने में किसी तरह की परेशानी के सामना करना नहीं पड़ेगा और आप इजीली आप क्वेश्चन को याद कर सकते हैं, सुन सुन के ही आप याद कर सकते हैं। तो इस वीडियो को दो बार चार बार दोहराएं ताकि आपकी क्वेश्चन आपको समझ में भी आए और याद भी हो जाए। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए। क्वेश्चन नंबर तीन है कि केंद्र सरकार ने क्रेडिट सुविधा देने वाली किस एजेंसी को बंद कर दिया है? केंद्र सरकार ने क्रेडिट कार्ड सुविधा देने वाले किस एजेंसी को बंद कर दिया है? तो वह है आपका राष्ट्रीय महिला कोष आर एम के। आर एम के एक ऐप आपका एजेंसी था, उसको राष्ट्रीय महिला कोष के तहत इसको क्या कर दिया गया है? बंद कर दिया गया। और यह केंद्र सरकार ने क्रेडिट सुविधा देने वाली किस कंपनी एजेंसी को बंद किया है? तो आर एम के है। क्वेश्चन नंबर चार देखिए। क्वेश्चन नंबर चार है आपका कि देश की किस कोरोना वैक्सीन निर्माता कंपनी को हंगरी देश में गुड मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री फैक्ट्री सेज यानी जीएमपी प्रमाण पत्र मिल गया है? वह भारत बायोटेक को। किसको मिला है? भारत बायोटेक को मिल गया है। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए।
क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका Asian American advising advising justice agency संस्था के अनुसार अमेरिका में रहने वाले एशियाई मूल के नागरिकों में बोली जाने वाली भाषाओं में हिंदी को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो हिंदी को पांचवा स्थान प्राप्त हुआ है। कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो पांचवा स्थान प्राप्त हुआ है Asian American advising justice agency संस्था के अनुसार अमेरिका में रहने वाले एशियाई मूल के मूल के नागरिकों में बोली जाने वाली भाषाओं में हिंदी का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो वह पांचवी स्थान प्राप्त हुआ है। इस तरह से अब हम क्वेश्चन नंबर छः को देखते हैं। सभी क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब है। आप इसी तरह से इस वीडियो को दो बार चार बार खूब दोहराएं और जो भी पिछले वीडियो नहीं देखे हैं आप जाकर सभी वीडियो को सर्च करें, आपको लिंक जोड़ा हुआ रहता है। अगर आप कंटिन्यूटी इस तरह से कर रहे हैं तो फिर आपको सफलता से कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं। इसलिए आप ईमानदारी पूर्वक आप चाहे याद कॉम्पिटिटिव के जो तैयारी करें तो ईमानदारी पूर्वक जोश जज्बा जुनून के साथ करें, ताकि आपको बाद में यह अफसोस न रह जाए कि हमने तैयारी सही रणनीति के साथ नहीं किए थे। तो आप तैयारी कीजिए अच्छे से, रिजल्ट जरूर होगा, रिजल्ट की चिंता मत करना है। क्वेश्चन नंबर अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः आपका कि मोटा Moto GP India Moto GP India के लिए कंपनी ने किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? वह मोटो जीपी इंडिया के लिए कंपनी ने किस अभिनेता को अपनी ग्राम अपनी ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो वह वह है आपका जॉन अब्राहम। किसको बनाया गया है? जॉन अब्राहम को कंपनी के अभिनेता बनाया गया। किनको बनाया गया? जो जॉन अब्राहम को बनाया गया है। तो इस तरह से सभी क्वेश्चन जो है आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट। तो आप जल्दी से इस चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि इसका जो फ़ायदा हो आपको पहली वीडियो का पहली नोटिफिकेशन आप तक भी पहुंचे। तो आप इसके लिए सब्सक्राइब लाइक शेयर करते रहें और तैयारी में आप लगे रहें। क्वेश्चन नंबर अब हम लोग देखते हैं सात। क्वेश्चन नंबर सात है, हिमाचल प्रदेश के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया है? हिमाचल प्रदेश के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो नियुक्त किया है राज सुभंग सिंह को। राज सुभंग सिंह को नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, क्वेश्चन नंबर आपका आठ है, देश में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के कितने नए मामले सामने आए हैं? देश में देश में चौ देश पिछले देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के कितने नए मामले सामने आए? तो आया है चौवालीस हज़ार छः सौ तैंतालीस, जिसमें से चार सौ चौंसठ की मौत हुई है। चार सौ चौंसठ की मौत हो गई है और आपका चौवालीस हज़ार छः सौ तैंतालीस चौबीस घंटे में नए नए मामले आए हैं। क्वेश्चन नंबर अब हम लोग देखते हैं नौ।
क्वेश्चन नंबर नौ है कि उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री ने आई I T Roorkee द्वारा बनाए गए भूकंप के पूर्व चेतावनी वाले ऐप को लॉन्च किया है। ऐप को क्या नाम दिया गया है? तो वह ऐप को नाम दिया गया उत्तराखंडी भूकंप अलर्टी। अलर्टी। ध्यान दीजिए, यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका कि उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री आईआईटी रुड़की द्वारा बनाए गए भूकंप के पूर्व चेतावनी वाले ऐप को लॉन्च किया है। ऐप का नाम क्या दिया गया है? तो उत्तराखंड भूकंपी अलर्ट। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर आपका नौ समाप्त होता है। क्वेश्चन नंबर अब हम लोग दस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है कि केरल राज्य सरकार ने दिव्यांगों के लिए किस योजना को शुभारंभ किया है? केरल राज्य सरकार ने दिव्यांगों के लिए किस योजना का शुभारंभ किया है? तो वह योजना है सहजीवम परियोजना। सहजीवम परियोजना को शुभारंभ किया है केरल राज्य सरकार ने। तो इस तरह से आपको 10 क्वेश्चन कंप्लीट कराया गया। यह 10 क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आपका यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आज तक इतना ही, फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में अगले टॉपिक लेकर। आज यह था आपका current affairs का टॉपिक। धन्यवाद।